आज मैं आपके संग शेयर करने वाली हूँ falahari poori और सब्ज़ी की रेसिपी। ये बहुत ही इस तरीके से बन जाती है फटाफट से। इसे हिंदी में कुट्टू भी बोला जाता है और इंग्लिश में हम बकवीट भी बोलते हैं। तो सबसे पहले हम सब्ज़ी का प्रिपरेशन करेंगे। यहाँ कढ़ाई में डालेंगे थोड़ा सा हम ग्राउंड नट तेल या मूंगफली का तेल लेंगे यहाँ पे। आप चाहे तो घी में भी इसको बना सकते हैं। थोड़ा डालेंगे अदरक और मिर्ची यहाँ पे और इसको हम थोड़ा भून लेंगे। मिर्च को अपने टेस्ट के अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं, बट इसमें मसाले ज़्यादा पड़ते नहीं हैं तो मिर्ची का अगर फ्लेवर आप देते हैं तो टेस्ट बहुत ही अच्छा लगता है। तो इसको थोड़ा भून लेंगे। अगर आप जीरा खाते हैं तो जीरा को भी इसमें ऐड कर सकते हैं। अब मैं डालूँगी यहाँ पे बॉयल पटाटो, जो मैंने पील करके इसे कट कर लिया है छोटे छोटे पीसेस में इस तरह से। इसे ज़्यादा बड़े बिल्कुल ना काटें, इसे फ्लेवर बहुत ज़्यादा जाएगा नहीं अदरवाइज़। इसे इसी तरह से छोटे छोटे काटें आप और इसे हम दो से तीन मिनट तक इसे भून लेंगे। अब मैं यहाँ डाल रही हूँ सेंधा नमक, ये फलाहारी नमक होता है जो फलाहार में खा जाता है। इसे हम ऐड कर देंगे सेंधा नमक को। अब साथ ही साथ ऐड कर देंगे यहाँ पे काली मिर्ची, जो आप फलाहार में खा सकते हैं। इसे भी ऐड करके हम इसे भून लेंगे। थोड़े मसाले भी हमारे भून जाएंगे इसमें। थोड़ा काली मिर्ची थोड़ा सा भून जाए, इसमें बहुत ही अच्छा प्यारा कलर आता है, ये आप देख सकते हैं। इसको और फ्लेवर देने के लिए यहाँ मैं ऐड कर रही हूँ इमली का पल्प। अगर हम नींबू डालते हैं तो इसमें इतना अच्छा कलर नहीं आता है, बट इमली का पल्प डालने से कलर और टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो मैं प्रेफर करूँगी कि आप इमली का पल्प ही डालें। इसे भी डाल के हम एक बार मिला लेंगे अच्छे से। एक बार चीज़ें अच्छे से मिल जाए, इसमें हम ऐड करेंगे गुनगुना पानी। ठंडा पानी बिल्कुल ऐड ना करें, सब्ज़ी ख़राब हो सकती है। इसमें गुनगुना पानी डाल के हम इसे बॉईल करने डाल देंगे। पानी के संग में हमें पाँच से सात मिनट इसे अच्छे से बॉईल कर लेना है और हल्का हल्का थोड़ा मैश भी कर सकते हैं, जिससे ग्रेवी जो है थोड़ी थिकन हो जाए, क्योंकि मसाले हैं इसमें हमें और हमने कुछ डाला नहीं है, तो इसका हमें ध्यान रखना है। इसे बॉईल करने के लिए हम रख देंगे एक साइड में। अब चलते हैं अपने हम कुट्टू की तरफ में। इसे बकवीट भी बोला जाता है, ये मिलेट होता है एक तरह का। तो इसे हम यहाँ पे इसे सफ़ा कर लेंगे। ये पैकेट्स में आते हैं बाज़ार में, बहुत इजीली अवेलेबल होते हैं। इसे क्लीन कर लेंगे, कोई कंकड़ नहीं होना चाहिए। अब लेंगे एक जार में, जार में इसे डाल के इसका हम आटा बना सकते हैं। नहीं तो मार्केट में ये आटे बने हुए भी आते हैं, उसके भी आप परचेज़ करके इस तरह से बना सकते हैं। बट मैं प्रेफर करती हूँ कि इस तरह से आप आटा बनाते हो घर पे तो बहुत इजी होता है और शुद्ध होता है, तो इसी तरह से मैं प्रेफर करती हूँ।
अब लेंगे एक बर्तन, उसमें डालेंगे हम बॉयल पटाटोज़। पटाटोज़ को हमें मैश कर लेना है या चाहे तो आप ग्रेट भी कर सकते हैं। हमें इसमें गुठलियाँ बिल्कुल नहीं चाहिए, इसका हमें ध्यान रखना है। पटाटोज़ अगर आप अवॉइड कर रहे हो तो यहाँ पे स्वीट पटाटो का भी इस्तेमाल आप कर सकते हो यहाँ पे। तो पटाटो हमारे मैश हो चुके हैं अच्छे से। इसको हम कुछ फ्लेवर्स देंगे, इससे पूड़ियाँ और अच्छी टेस्टी बनेगी हमारी। तो यहाँ हम डालेंगे थोड़ा नमक स्वाद के अनुसार। यहाँ हमने आटा भी डालना है, मतलब बकवीट जो हमने कुट्टू का पीसा था वो भी डालना है, तो उसके अनुसार ही आप नमक ऐड करेंगे। और फिर इसके अंदर डालेंगे हम थोड़ी सी काली मिर्ची, ये बहुत ही अच्छा फ्लेवर देता है। थोड़ा सा डालेंगे अदरक घसा हुआ। आप चाहे तो यहाँ हरी मिर्ची का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, बट ऑलरेडी हमने डाला है वहाँ पर सब्जी में, तो इसको हम थोड़ा अवॉइड कर रहे हैं यहाँ पे। अब डालेंगे हम कुट्टू का आटा जो हमने पीसा था जस्ट अभी, और इसको हम हाथों की मदद से इसको हम एक इसका आटा लगा लेंगे। इसमें हम पानी का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं करेंगे। बहुत ही क्रिस्पी और बहुत ही टेस्टी बनने वाला पूड़ी है। इसको पेशेंस से आप इसको आराम से इसके आटा इसको आराम से गूँथें, बहुत ही अच्छा बनता है इस तरह से बनाने से। अगर इसमें पानी डाल देंगे हड़बड़ा के तो आटा बिल्कुल गीला हो जाएगा और पूड़ियाँ बिल्कुल नहीं उतरेगी, इसका हमें ध्यान रखना है। तो ये देखिए बाइंडिंग होना शुरू हो चुका है ऑलरेडी। तो थोड़ा सा इसको आप मसलेंगे तो ये बिल्कुल एक बाइंड हो जाएगा बिल्कुल अच्छे से, ये आप देख सकते हैं। रेसिपी अगर अच्छी लग रही हो तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और मुझे कमेंट करके बताइएगा कि रेसिपी आपको कैसी लगी। और चैनल पे अगर फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो हमें सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो आटा बिल्कुल लग चुका है, तो इसकी हम अब पूड़ियाँ उतारेंगे। आटे की हम छोटी लोइयाँ ले लेंगे, बहुत ज़्यादा बड़ा हमें बिल्कुल नहीं करना है, इस तरह की लोइयाँ हमें लेनी है। अब थोड़ा सा सूखा आटा लाइक कुट्टू का ही आटा हमें लगाना है थोड़ा थोड़ा करके, और इसे हमें बेल लेना है हल्के हाथों से, बहुत ज़्यादा हमें नहीं करना है पतला इसे। इस तरह से थिकनेस पे भी हम रख कर हम इसे बेल लेंगे। यहाँ मैंने चढ़ा दी है कढ़ाई गर्म होने के लिए। थिकनेस देखिए इस तरह से रखना है, कढ़ाई भी चढ़ चुकी है यहाँ पे, तो इसको हम डाल के अब फ्राई कर लेंगे। इसे medium hot medium high flame पे हमें फ्राई करना है, बहुत ज़्यादा हाई फ्लेम नहीं होना चाहिए तो कच्चे रह जाएंगे अंदर से, इसका हमें ध्यान रखना है। तो पूरी एक बार हो जाए, इसे हम पलट के भी दूसरी तरफ से भी हम इसे सेक लेंगे।
इस तरह से हम सारी अपनी पूड़ियों को फ्राई कर लेंगे, तल लेंगे सारी पूड़ियों को। एक बार पूरी तल जाए इसे हम निकाल लेंगे। चाहे तो इसके पराठे भी आप बना सकते हो, बहुत ही अच्छे लगते हैं, टेस्टी लगते हैं। और सब्ज़ी बिल्कुल रेडी हो चुका है, आप देख सकते हैं। यहाँ पे थोड़ा गार्निश करेंगे धनिया के संग में। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, बट इससे टेस्ट फ्लेवर बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है खाने में। और ये देख रहे हैं आप, ग्रेवी भी थोड़ी थोड़ी हो चुकी है और थोड़ा ठंडा होने के बाद में इमली डला हुआ है तो बिल्कुल ही गाढ़ा हो जाएगा। तो इसी स्टेज पे हम इसे बंद कर देंगे। गरम गरम पूड़ियाँ और सब्ज़ी को आप सर्व करें, ये बहुत ही टेस्टी लगती है। इस Navratri आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा।